नमस्कार, मैं Hemant Baghel आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं मेरी इस यूट्यूब चैनल में। छत्तीसगढ़ सामान्य अध्ययन से संबंधित 10 प्रश्नों पर रोज हम लोग चर्चा कर रहे हैं और ये सभी प्रश्न जो है cgpsc और cg vyapam की परीक्षाओं के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। तो आप लोग वीडियो को जो है आखिर तक देखिएगा और ये वाला जो सीरीज है रोज सुबह सात बजे अपलोड हो जाता है, तो आप लोग रोज इसको देखा करिएगा। और जितने भी क्वेश्चन मैं यहाँ लेता हूँ, दस क्वेश्चन ही लेता हूँ, तो सभी प्रश्नों के आंसर आप लोग नीचे कॉमेंट बॉक्स में दिया करिए या फिर आप लोग जो है किसी कागज़ में भी तुरंत उसके आंसर लिख सकते हैं। मतलब कि आपको याद रखने के लिए, मतलब उस कागज़ में लिख करके रखना नहीं है, बस जैसे मैं क्वेश्चन का आंसर बोलूँ आपके मन में जो भी जवाब आता है आप उसको लिखिएगा। आप लिखेंगे तो आपको जो है दिमाग में वो बैठ जाएगा। आप चाहे तो कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, चाहे तो किसी पेपर में लिख सकते हैं। तो चलिए हम लोग वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। पहला क्वेश्चन देखते हैं। पहला क्वेश्चन दिया है, रायपुर के कांग्रेस भवन का उद्घाटन किसके द्वारा किया गया था? तो देखो, रायपुर में जो कांग्रेस भवन है इसका उद्घाटन हुआ था सन 1940 में इसका उद्घाटन हुआ था। तो किसने इसका उद्घाटन किया था? देखो, पंडित सुंदरलाल शर्मा जी दिया हुआ है, कांग्रेस से जुड़े हुए थे ये। पंडित जवाहरलाल नेहरू जो कि उन्नीस सौ पैंतीस में हमारे छत्तीसगढ़ में आए थे। मैंने बताया था ना पीछे किसी वीडियो में एक क्वेश्चन लिया था, तो ये 1935 में प्रांतीय शिक्षक सम्मेलन में भाग लेने के लिए आए थे। सरदार वल्लभ भाई पटेल दिया है, महात्मा गांधी जो कि 1920 में और 1933 में छत्तीसगढ़ आए थे। तो अब मैंने शुरू में बता दिया कि ये 1940 में उद्घाटन हुआ था रायपुर के कांग्रेस भवन का। तो भाई महात्मा गांधी तो हो नहीं सकते, और पंडित सुंदरलाल शर्मा जी ने नहीं किया है, तो किसने किया है? सरदार वल्लभ भाई पटेल जी ने इसका उद्घाटन किया था। तो ये 1940 में केवल और केवल इसी उद्देश्य से छत्तीसगढ़ आए थे, तो ध्यान रखेंगे, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है ये। अगला क्वेश्चन देखते हैं, मिस्टर ब्लंट ने सत्रह सौ पंचानबे में छत्तीसगढ़ का उल्लेख कहाँ किया था? तो जल्दी से आप इसका आंसर बताइए नीचे कमेंट बॉक्स में लिख करके। तो देखिए हम लोग क्या पढ़ते हैं कि जो मिस्टर ब्लंट था ये पहला अंग्रेज था जिसने इस क्षेत्र के लिए छत्तीसगढ़ शब्द का प्रयोग किया। तो कहाँ किया था? कहाँ, कहीं ना कहीं तो किया होगा ना, किसी किताब में लिखा होगा या किसी को बोला होगा, तो कहाँ किया ये आपको बताना है। तो देखिएगा ये दिया हुआ है Raipur gazetteer, Bilaspur gazetteer, Nagpur gazetteer, Bengal gazetteer. तो ये जो है बंगाल गजेटियर में सबसे पहले इसने जो है छत्तीसगढ़ के बारे में लिखा और इस क्षेत्र को छत्तीसगढ़ उसमें उल्लेखित किया। तो ये आप ध्यान रखना, बहुत बार पूछा गया है ये क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, खुरसेल घाटी किस जिले में स्थित है? तो जल्दी से आप इसका आंसर बताइए। तो देखिएगा ये जो खुरसेल घाटी है ना, ये आ, जो है कहाँ पर है? नारायणपुर जिले में खुरसेल घाटी, नारायणपुर जिले में खुरसेल घाटी। आप लोग मुझे कमेंट करके बताइएगा कि खुरसेल घाटी किस वन के लिए प्रसिद्ध है, साल वन या सागौन वन? मैंने दो ऑप्शन भी आप लोगों को दे दिया, तो किस वन के लिए ये प्रसिद्ध है? वैसे पूरा जो बस्तर है वो साल वृक्ष के लिए काफ़ी जाना जाता है, बस्तर को साल वृक्षों का द्वीप भी बोला जाता है ना, एक पुस्तक भी है साल वृक्षों का द्वीप करके, जिसको कि गुलशेर सानी द्वारा लिखा गया है, ये चीज़ भी पूछा गया है। तो आप लोग बताइएगा कमेंट करके कि खुरशेल घाटी किस वन के लिए प्रसिद्ध है। आप में से काफ़ी सारे लोग बोलते हैं कि सर आप एक आध क्वेश्चन भी पूछा करिएगा, तो चलिए इसका आंसर आप लोग मुझे बताइए। अगला देखते हैं हम लोग अगला क्वेश्चन, राउत नृत्य में क्या गाते हैं? राउत नृत्य जो राउत नाचा होता है उसमें क्या गाया जाता है, मतलब गीत गाया जाता है, क्या गाया जाता है? तो सोरठा हो गया, भजन गाया जाता है कि चौपाई की दोहा, ये जो है हमारा जो हिंदी काव्य की अलग अलग एक विधाएं हैं, सोरठा, भजन, चौपाई, दोहा। तो आप लोगों ने सुना होगा राउत नाचा, जो राउत लोगों का जो नृत्य होता है दिवाली के आसपास में, बड़ा मज़ेदार लगता है मुझे। तो ये लोग जो है दोहा गाते हैं, दोहा गाते हैं, तो ये आप ध्यान में रखिएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, नड्डापल्ली गुफा किस जिले में स्थित है? तो देखिएगा ये बड़ा मतलब खतरनाक टाइप का नाम है नड्डापल्ली, तो जल्दी से आप इसका आंसर नीचे कमेंट बॉक्स में दीजिए। नड्डापल्ली गुफा किस जिले में स्थित है? देखिएगा इस तरह के जो नाम है अमूमन आपको जो है आ, साउथ इंडिया में देखने को मिलेगा नड्डापल्ली, इस टाइप का जो अधिकतर जो आंध्र प्रदेश हो गया। तो अब आप बताइए आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, उससे लगे हुए जो जिले होंगे उन्हीं में ये चीज़ होगा नड्डापल्ली। तो बीजापुर, सुकमा ये हो सकता है, बस्तर जो है उड़ीसा की तरफ लगा हुआ है, दंतेवाड़ा बीच में है, इसका आंसर होगा बीजापुर। बीजापुर में ही क्या है? नड्डापल्ली गुफा, नड्डापल्ली गुफा, ध्यान रखना। अगला क्वेश्चन देखते हैं, छत्तीसगढ़ में रामनवमी के समय किस स्थान पर मेला नहीं लगता? तो देखिएगा अभी जो है रामनवमी चल रहा था ना, अभी कुछ समय पहले अभी रामनवमी चल ही रहा था, या ये वीडियो जब आएगा तब शायद मतलब रामनवमी अभी चल रहा है, जब मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ ना रामनवमी चल रहा है, लेकिन ये वीडियो जब आएगा शायद रामनवमी खत्म हो चुका होगा। तो अभी जो है हालांकि मेला तो नहीं लगा है क्योंकि अभी जो महामारी फैला हुआ है उसके कारण। तो आपको बताना है कि रामनवमी के समय किस स्थान पर मेला नहीं लगता है। तो देखिएगा जो डोंगरगढ़ है, राजनांदगांव में बमलेश्वरी माता का मंदिर है, तो यहाँ तो भाई लगता है, यहाँ लगता है रामनवमी के समय, जो अभी जो चल रहा है ना रामनवमी। उसके बाद देखिएगा जो रतनपुर है यहाँ पर भी लगता है, रतनपुर माँ महामाया का मंदिर बिलासपुर में, तो यहाँ भी लगता है। उसके बाद देखिएगा खल्लारी, खल्लारी माता का मंदिर है जांजगीर चांपा में, यहाँ भी रामनवमी के दिन मेला लगता है। लेकिन जो मल्हार है जो कि बिलासपुर में है, यहाँ पर माघ पूर्णिमा के दिन मेला लगता है, तो ये ध्यान रखना। अच्छा, रामनवमी के दिन ना और भी कई सारे स्थानों पर मेले का आयोजन होता है, जैसे कि चंद्रपुर में लगता है मेला, चंद्रपुर जो कि जांजगीर चांपा में है ना, चंद्रपुर चंद्रहासिनी मैया का मंदिर है उसमें, तो वहाँ पर जो है कब मेला लगता है? रामनवमी के समय। उसके बाद एक भोरमदेव, भोरमदेव जो कि कबीरधाम में है, यहाँ पर भी रामनवमी के समय मेला लगता है। तो रामनवमी के टाइम पर पांच स्थानों पर मेला आप लोग ध्यान रखना, डोंगरगढ़, हो गया आपका, रतनपुर हो गया, खल्लारी हो गया, चंद्रपुर और भोरमदेव, इन पांचों स्थानों पर रामनवमी के समय मेले का आयोजन होता है। लेकिन इस बार जो है ये आयोजन नहीं हो पा रहा है। बाकी पूजा पाठ हो रहा है मंदिरों में, लेकिन जो भीड़ है वो इकट्ठी नहीं हो रही है। अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, पंडवानी गायन का कथानक क्या है। बहुत ही सरल क्वेश्चन है, काफ़ी बार पूछा गया है। जल्दी से इसका आंसर आप लोग नीचे कॉमेंट बॉक्स में करिए। तो देखो जो पंडवानी है, अब नाम से आप लोग देखिएगा पंडवानी, पंडवानी, पंडवा, पंडवा, तो इससे आप लोग पांडव, पंडवा, पांडव ऐसे। तो पांडवों की कथा कहाँ पर है भाई? महाभारत में है। तो इसका जो कथानक है, पंडवानी गायन का कथानक कहाँ है? महाभारत में है, ध्यान रखेंगे महाभारत। अगला हम लोग देखते हैं अगला क्वेश्चन, तारीख ए है है वंशी के रचयिता कौन है? तारीख ए है है वंशी बहुत बार पूछा गया है, जल्दी से इसका आंसर नीचे कमेंट बॉक्स में बताइए। तो बाबू रेवाराम, इन्होंने जो है तारीख ए है है वंशी की रचना की है। बाकी जो गोपाल मिश्र हैं उन्होंने खूब तमाशा लिखा है, वो भी काफ़ी बार पूछा गया है। और गोपाल मिश्र के ही बेटे थे माखन मिश्र, जिन्होंने अपने पिता की एक अधूरी रचना राम प्रताप को पूरी की थी। राम प्रताप जो है गोपाल मिश्र लिखना शुरू किए थे, लेकिन उनकी मृत्यु हो जाती है, बाद में माखन मिश्र ने उसको पूरा किया था। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। रायगढ़ घराना के नर्तक कौन नहीं है? तो देखो जो रायगढ़ है वो कथक घराने के रूप में जाना जाता है। आप जल्दी से इसका आंसर करिए नीचे। तो जो कथक है हमारे भारत में चार घराने माने गए हैं कथक घराने, आ, मतलब कथक जो नृत्य होता है ना, उत्तर भारत की एक नृत्य शैली है, तो इससे संबंधित चार घराने हैं। एक हो गया आपका जयपुर घराना जो राजस्थान में है, दूसरा लखनऊ घराना जो उत्तर प्रदेश में है, उसके बाद है बनारस घराना, ये भी उत्तर प्रदेश में है। उसके बाद जो रायगढ़ है इसको चौथा घराना माना जाता है कथक के लिए, जो कि राजा चक्रधर, जो महाराजा चक्रधर थे उनके समय में विकसित हुआ था। जो महाराजा चक्रधर थे वो कथक नृत्य के लिए बहुत ज़्यादा समर्पित थे। तो जो रायगढ़ के कथक घराना के जो नर्तक हैं कौन कौन है? तो देखो जो कार्तिक राम है ये हैं, फिरतू महाराज भी हैं, कल्याण दास भी है। लेकिन जो पंडित बिरजू महाराज है ना, ये नहीं है, ये तो मेरे ख्याल से बनारस या लखनऊ घराने से संबंधित हैं। ये कथक के बहुत बड़े आ, मतलब महाराज हैं। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा? पंडित बिरजू महाराज। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। ताला गांव में खुदाई से मिली प्रतिमा किसकी है? तो देखो तालागढ़ कहाँ पर है भाई? तालागढ़ सबसे पहले तो आपको ये मालूम होना है, जल्दी से कमेंट करके बताइए तालागढ़ कहाँ पर है। ये भी काफ़ी बार पूछा गया है कि तालागढ़ कहाँ पर है। इसके बाद आप लोग इसका आंसर भी नीचे लिख करके बताइएगा। तो जो तालागढ़ है ये कहाँ है भैया? बिलासपुर में है तालागढ़, और ये पुरातात्विक दृष्टि से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यहाँ से जो है एक प्रतिमा प्राप्त हुई है, जो बोल भी रहा है ना कि मिली प्रतिमा किसकी है, तो किसकी प्रतिमा प्राप्त हुई है? अष्टमुखी रुद्र शिव की प्रतिमा यहाँ से प्राप्त हुई है। अष्टमुखी, आठ मुख वाले रुद्र शिव की प्रतिमा यहाँ से प्राप्त हुई है। ताला गांव में ही देवरानी जेठानी का मंदिर भी स्थित है ना, देवरानी जेठानी का मंदिर, वो भी पूछा जाता है। इसी के साथ आज का ये वीडियो यहीं पर समाप्त होता है। आप लोग मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आपसे कितने क्वेश्चन सॉल्व हुए। वीडियो को जितना हो सके उतना आप शेयर करिएगा, लाइक करिएगा। वीडियो को आखिर तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।